इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Sclerifuma 240 capsule doctor multiple sclerosis यानी कि एमएस के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। यह सूजन और इम्यून सिस्टम को दबाकर काम करता है जो एमएस में तंत्रिका क्षति का कारण बनता है और स्थिति को और भी खराब होने से कम करने में मदद करता है। हालांकि यह एमएस के लिए कोई इलाज नहीं है। Sclerifuma 240 Capsule डॉक्टर को डॉक्टर की सलाह के अनुसार लिया जाना चाहिए। पेट को खराब होने से बचाने के लिए आप इसे खाने के साथ ले सकते हैं। इस दवा के साथ इलाज के दौरान आपको अपने रक्त कोशिकाओं और किडनी और लिवर फंक्शन की निगरानी के लिए नियमित ब्लड टेस्ट और मूत्र परीक्षण की आवश्यकता पड़ सकती है। सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से लें। आप इसे लेना याद रख सकें इसलिए इसे हर दिन एक ही समय पर लें तथा जब तक आपकी खुराक पूरी न हो जाए तब तक इसे लेना बंद न करें। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में फ्लशिंग, पेट में दर्द, डायरिया यानी कि दस्त और मिचली आना शामिल हैं। अगर आपको इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट का अनुभव होता है जो अपने आप ठीक नहीं होता है या बिगड़ता जाता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। वे उन्हें कम करने के या उनकी रोकथाम करने के तरीके बता सकते हैं। अगर आपके शरीर में सफ़ेद रक्त कोशिकाओं की संख्या कम है या कोई इन्फेक्शन है तो इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। अपने डॉक्टर को सभी मेडिकल समस्याओं और दवाओं के बारे में भी बताएं जो आप यह सुनिश्चित करने के लिए ले रहे हैं कि यह आपके लिए सुरक्षित है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए, क्योंकि इससे विकासशील शिशु पर हानिकारक प्रभाव पड़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।